Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को साईं बाबा के अंतिम यात्रा के बारे में बताऊंगा और कुछ फ़ोटो भी दिखाऊंगा जो कि साईं बाबा की अंतिम यात्रा के असली में लिए गए फ़ोटो हैं। साईं बाबा ने अपना पूरा जीवन जन सेवा में व्यतीत किया। वह पहले दूसरों का दुख दर्द सुनते थे, उसके बाद उनको ठीक करते थे। शिरडी के साईं बाबा का निधन 15 अक्टूबर 1918 को हुआ था। उस दिन दशहरा था। साईं बाबा ने दुनिया छोड़ने का संकेत पहले से ही दे दिया था। उनका कहना था कि दशहरे के दिन धरती से विदा होने का सबसे अच्छा दिन होता है। शिरडी में बाबा के जीवन काल में मुस्लिम, फ़कीर और उनको हिंदू, इन तीनों तरह से उनको पूजा जाता था। बाबा के निधन के बाद उनकी फ्यूनरल की किस तरह से की गई थी, इसके लिए दोनों पक्षों में बहुत ज़्यादा टेंशन थी। सरकारी अधिकारियों की मौजूदगी में वोटिंग कराई गई। मतदान में बाबा का अंतिम संस्कार हिंदू रीति रिवाज से किया गया और वही पक्ष विजयी रहा। इसके बाद दूसरा पक्ष बाबा का शव कब्रिस्तान में दफनाने के लिए जो है उसके पक्ष में था। साईं बाबा को लोग अवतार मानते थे। इसके बाद भी उन्होंने अपने निधन से पूर्व धार्मिक ग्रंथ सुनने की इच्छा व्यक्त करी थी। उन्होंने शिरडी के ही एक व्यक्ति से उन्होंने कहा था कि।